हेलो फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो एक और इंटरेस्टिंग कंपैरिजन वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। अलग अलग ब्रांड के दो पॉपुलर स्मार्टफोन, एक तरफ सैमसंग गैलेक्सी A14 5G और दूसरी तरफ moto का G62 5G। इन दोनों स्मार्टफोन के अगर प्राइस की बात करी जाए तो Samsung Galaxy A14 5G को अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ moto के G62 5G को चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन में फोर थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग भी जानना चाहते हो कि इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है, जानने के लिए आज के इस कंपैरिजन वीडियो को आप लोगों को पूरा जरूर देख के जाना चाहिए। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोनों स्मार्टफोन के अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। इन दोनों स्मार्टफोन के प्राइस में तो फोर थाउजेंड रुपीज का एक बड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाता है, पर परफॉर्मेंस वाइज ये दोनों स्मार्टफोन लगभग एक जैसे हैं, क्योंकि moto के G62 5G में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ सैमसंग गैलेक्सी A14 5G में सैमसंग के एक्सिनोस 1330 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वहीं इन दोनों स्मार्टफोन के अगर antutu स्कोर की बात करी जाए तो उसमें भी इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि सैमसंग गैलेक्सी A14 5G का जो antutu स्कोर निकल के आता है वो फोर लैक्स ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास का निकल के आता है। वही दूसरी तरफ moto के G62 5G का जो antutu स्कोर निकल के आता है वो थ्री लैक्स नाइन्टी एट थाउजेंड के आसपास का निकल के आता है। दोनों स्मार्टफोन के अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए, वैसे तो moto के G62 5G का प्राइस फोर थाउजेंड रुपीज कम है, फिर भी ये स्मार्टफोन खासकर डिस्प्ले के मामले में सैमसंग गैलेक्सी A14 5G से काफी ज्यादा बेटर हो जाता है, क्योंकि moto के G62 5G में 6.5 इंच की full HD plus IPS display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ सैमसंग गैलेक्सी A14 5G में 6.6 इंच की प्लस LCD display देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि उन्नीस हजार रुपए की प्राइस को अगर देखा जाए तो सैमसंग गैलेक्सी A14 5G में आप लोगों को लो एवरेज क्वालिटी की ही डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। दोनों स्मार्टफोन के अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो moto के G62 5G के बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाती है। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, जिसका अपर्चर 1.8 अपर्चर देखने को मिल जाता है। बाकी के दो कैमरे एट प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वही दूसरी तरफ सैमसंग गैलेक्सी A14 5G के बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, जिसका अपर्चर पॉइंट एट अपर्चर देखने को मिल जाता है। बाकी के दो कैमरे टू प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वहीं इन स्मार्टफोन के अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए तो सेल्फी के मामले में तो क्लियर विनर निकल के आता है moto का G sixty two five G, क्योंकि moto की G sixty two five G में सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ Samsung Galaxy A fourteen five G जिसका प्राइस फोर थाउजेंड रुपीज ज़्यादा है, उसमें आप लोगों को सिर्फ थर्टीन मेगापिक्सल का ही सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। ऑल ओवर अगर देखा जाए तो आप लोगों को कम प्राइस में moto के जी सिक्सटी टू फाइव जी में काफ़ी अच्छा कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन के अगर ऑडियो फीचर की बात करी जाए तो moto के जी सिक्सटी टू फाइव जी के प्राइस फोर थाउजेंड रुपीज कम है, फिर भी आप लोगों को डॉल्बी एटमॉस देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ Samsung Galaxy A fourteen five G में डॉल्बी एटमॉस देखने को नहीं मिलता। वहीं इन दोनों स्मार्टफोन के अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो Samsung Galaxy A fourteen five G में फाइव थाउजेंड एम ए एच की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, फिफ्टीन वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ moto के जी सिक्सटी टू फाइव जी में भी फाइव थाउजेंड एम ए एच की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, पर आप लोगों को moto के जी सिक्सटी टू फाइव जी में ट्वेंटी वाट का टर्बो फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर की अगर बात करी जाए तो moto के जी सिक्सटी टू फाइव जी में भी साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ Samsung Galaxy A fourteen five G में भी साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। प्राइस में फोर थाउजेंड रुपीज का एक बड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाता है, पर परफॉर्मेंस वाइज ये दोनों स्मार्टफोन लगभग एक जैसे हैं, पर moto के जी सिक्सटी टू फाइव जी के पास काफ़ी सारे एडवांटेज देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप लोगों को फोर थाउजेंड रुपीज़ कम खर्च करने के बावजूद भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि Samsung Galaxy A fourteen five G में इतनी अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले देखने को नहीं मिलती। कैमरा सेटअप भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है और चार्जिंग स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाती है moto के जी सिक्सटी टू फाइव जी में, जो कि तो आज के इस कंपेरिजन वीडियो का क्लियर विनर निकल के आता है moto का जी सिक्सटी टू फाइव जी। और मैं आप लोगों को रिकमेंड भी करूंगा कि आप लोग कम पैसे खर्च करके moto के जी सिक्सटी टू फाइव जी को ही बाई करें।